Hello and welcome to our YouTube channel Royal Academy. देखिए, इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं रिगार्डिंग जेकेपीएसआई। एक तो हम कट ऑफ के बारे में हम बात करेंगे, थोड़ा सा हम बात करेंगे रिगार्डिंग जो आंसर की आ गई, और हम बात करेंगे नॉर्मलाइजेशन का इफेक्ट, और हम बात करेंगे रिजल्ट कब तक होगा JKPSI, and finally court case का इफेक्ट क्या रहेगा जेकेपीएसआई पे, वो हम बात करेंगे इस वीडियो में। नाउ देखिए, सबसे पहले आपको पता होगा कि जेकेपीएसआई ने ऑफिशियली अनाउंस किया आंसर की जो लॉन्च होगी that will be from thirtieth of December to second of Jan. इससे पहले भी किसी कुछ लोगों ने डाउनलोड किया, I don't know whether it was a technical glitch और what it was. सो जो देखो, जो ये from thirtieth of December to till second of Jan जो है वो आंसर की अपलोड होगी और अवेलेबल होगी, और टिल सेकंड जैन तक हमको टाइम दिया गया कि आप देखो कोई क्वेश्चन अगर इसमें गलत होगा उसके लिए रिप्रेजेंटेशन के लिए भी टाइम यही है। और आगे इन्होंने क्या बताया, ट्वेंटी, सॉरी, टू हंड्रेड जो हमें देने हैं वो पर क्वेश्चन देने हैं जिसको भी रिप्रेजेंटेशन डालेंगे। एंड लेटर ऑन आपको पता ही है वो रिफरेंट हो जाता है, अगर कोई क्वेश्चन ठीक है, अगर गलत है तो फिर तो पता ही है। नाउ एनीवेज देखो, सेकंड जन तक जो है, सेकंड जन तक बोर्ड अभी कोई डिसीजन नहीं लेगा रिप्रेजेंटेशंस पे, और रिप्रेजेंटेशन जितने भी क्वेश्चंस की आ जाएगी ना उनको सॉर्ट आउट किया जाएगा ऑनवर्ड्स, सेकंड जन ऑनवर्ड्स थ्री फोर फाइव को देखा जाएगा, और थ्री फोर फाइव को देखा जाएगा कि कौन से क्वेश्चंस की रिप्रेजेंटेशन है वो जेन्युइन रिप्रेजेंटेशन है, जहां पे बोर्ड ये मतलब मानेगा कि हाँ ये क्वेश्चन जो है ये गलत है, इनको क्या करना है, इनको हमें रेक्टिफाई करना है। लेटर ऑन क्या हो जाएगा, लेटर ऑन जो आंसर की होगा, जो पीडीएफ्स हो गए उनको फिर से डाउनलोड किया जाएगा अगर बोर्ड ने एक्सेप्ट किया कि हाँ ये जो क्वेश्चन है ये ये क्वेश्चन गलत है। तो कहीं ना कहीं अगर हम मान के चलेंगे ये जो हफ्ता जो चलेगा from twenty from second of Jan to almost seven seventh तक अगर हम देखेंगे तो बोर्ड रिप्रेजेंटेशन को देखेगा और लेटर ऑन उन पर डिसीजन उठाई उठाई जाती है। जैसे आपने देखा होगा बोर्ड टाइम के फिर आंसर की को थोड़ा बहुत चेंज किया जाता है, कुछ क्वेश्चन को चेंज किया जाता है, तो सेम वैसे वैसा ही रहेगा। नाउ अगर हम बात करेंगे ओ एम आर बेस्ड की, हम पहले अगर हम बात करेंगे ओ एम आर बेस्ड में यूजुअली जो रिजल्ट का टाइम देते हैं ना 45 डेज देते हैं। एग्जाम कंडक्ट करने के बाद 45 डेज में रिजल्ट आना चाहिए O M R based exams में। वहीं पे अगर हम सीबीटी की बात करेंगे ना, सीबीटी में यूजुअली जो आपका रिजल्ट होता है ना, रिजल्ट रेडी रहता है। रिजल्ट जो रेडी ओ एम आर बेस्ड से तो थोड़ा जल्दी रिजल्ट आ जाता है। तो यहाँ पे हम अगर मान के चल रहे हैं ना तो ऑलमोस्ट जैन में ही रिजल्ट आना चाहिए, टिल ट्वेंटी फिफ्थ जैन तक, या आप मान के चलो थर्टी थर्टीथ जैन तक रिजल्ट जो है इसका डिक्लेयर होना चाहिए सीबीटी का। नाउ अगर नाउ अगर आप बताओगे कि कोर्ट केस का इफेक्ट क्या पड़ेगा रिजल्ट पे, देखो रिजल्ट पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा कोर्ट केस को, क्योंकि कोर्ट को जब भी अगर किसी भी एग्जाम को अगर इनको स्क्रैप करना होता ना, चाहे उसका लिस्ट बाहर क्यों ना आए, सिलेक्शन हमने तो देखा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी एफए में हुई थी, उसको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पे हटाया गया। तो कोर्ट कोर्ट को जब अगर किसी एग्जाम को हटाना है, यूजुअली कोर्ट नहीं हटाता है तो गवर्नमेंट हटा हटाती है। जब भी मतलब ये इनको कोई भी एग्जाम हटाना होगा, ये तो एग्जाम किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पे हटाएंगे। ऐसा नहीं है कि रिजल्ट बाहर नहीं आ जाएगा, रिजल्ट तो बाहर आ जाएगा, जैसे आंसर की बाहर आई वैसे ही रिजल्ट भी बाहर आ जाएगा। लेटर ऑन अगर कोई डिसीजन उठानी होगी ना, वो बाद में उठानी होगी होगी वो डिसीजन। नाउ तो जो रिजल्ट होगा result in the month of Jan में ही होगा। और जो बाकी फिजिकल टेस्ट, मेडिकल टेस्ट, वो तो बाकी आगे उसका जो है उसका भी शेड्यूल निकलेगा, कब होगा, क्या होगा, कैसे होगा। नाउ अगर हम जनरली बात करेंगे कट ऑफ की, अगर हम बात करेंगे यूजुअली जो कट ऑफ रहेगा ना, कट ऑफ यहाँ पे लो रहेगा। नो डाउट आपको बता रहे हैं कुछ के जो हंड्रेड प्लस आपको बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जिनके मार्क्स, क्वेश्चन हम नहीं बता रहे, मार्क्स जो है हंड्रेड प्लस मार्क्स उनके बन रहे हैं, दो हज़ार है, तीन हज़ार है, चार हज़ार है। अभी तक जो ऑफिशियली लॉन्च नहीं होगा तब तक कोई कुछ नहीं कह सकता है, क्योंकि सीबीटी में यूजुअली क्या होता है, सीबीटी में एग्जामिनर तो कोशिश करता है कि वो हर एक जो भी शिफ्ट हुआ होगा, जितने भी शिफ्ट ऑलमोस्ट ट्वेंटी से प्लस शिफ्ट हो गए, किसमें ट्वेंटी प्लस शिफ्ट हो गए JKPSI में, जितने भी शिफ्ट हुए हैं ना, यूजुअली एग्जामिनर कोशिश करता है कि मैं क्वेश्चन की जो स्ट्रेंथ जो है वो ट्वेंटी शिफ्ट में ही सेम रही रहनी चाहिए। बट कभी कभार नहीं होता है, कोई शिफ्ट जो होता है वो हार्ड लेवल का बन जाता है और कोई शिफ्ट क्या है वो ईजी लेवल का बन जाता है। You know कि आपको पता चल ही जाएगा कि जब आप पेपर्स देखोगे कि कौन सा शिफ्ट जो है थोड़ा सा हार्ड शिफ्ट था, उन हार्ड शिफ्ट को क्या किया जाता है, उनको थोड़ी मार्क्स की रिलैक्सेशन मिल जाती है ताकि उनको ऑन पार लाया जाएगा जो इजी शिफ्ट में बैठे हुए लड़के होते हैं, और ज़्यादा फर्क नहीं पड़ती है। आप बताओगे ऐसा तो बिल्कुल नहीं होता है, जिनको सेवेंटी मार्क्स है उनको क्या हो जाएगा, उनको तो ऑलमोस्ट और सेवेंटी मिलेंगे तो वन फोर्टी, इतना तो नहीं है, पाँच दस मार्क्स ज़्यादा से ज़्यादा पाँच to five to ten marks, पाँच छः सात मार्क्स की रिलैक्सेशन मिल जाती है, क्योंकि इतने ही क्वेश्चन क्या है टफ होते हैं, ज़्यादा क्वेश्चन टफ नहीं होता है, इतनी भी गैप नहीं बन जाती है। यहाँ पे आप आराम से हंड्रेड अगर मान के चल रहे हैं हंड्रेड क्वेश्चन है, आउट ऑफ हंड्रेड आप करोगे और दूसरे शिफ्ट में आप बैठोगे, you can you can only do twenty marks, इतना तो नहीं होता है। शिफ्ट में हाँ चार पांच क्वेश्चन की जो है सटरंगत आ जाती है और उन्हीं क्वेश्चन को क्या किया जाता है, बैलेंस किया जाता है, उन्हीं क्वेश्चन को नॉर्मलाइजेशन की, की जाती है। और नॉर्मलाइजेशन का इफेक्ट हर एक पे नहीं पड़ता है, किसी किसी उसी उसी बच्चे को पड़ती है जो हार्ड शिफ्ट में बैठा होता है। नाउ अगर यहाँ पे ये तो नॉर्मलाइजेशन का इफेक्ट रहा, नॉर्मलाइजेशन से आपका जो स्कोर होगा, मान के चल रहा है अगर आप अभी हंड्रेड पे हो तो आप मान के चलो पाँच से लेके दस मार्क्स तक ऐड हो सकते हैं, उतने ही वन जीरो फाइव या one zero six, one zero seven इतने ही मार्क्स आपके रहेंगे। कुछ अब, अब यहाँ पे बता रहे हैं एक्यूरेसी का इफेक्ट आता है। देखो नॉर्मल, हाँ बहुत सारे वीडियोस आपको मिलेंगे जो आपको बता रहे, बताएंगे एक्यूरेसी का इफेक्ट नॉर्मलाइजेशन पे आता है। वैसे एक्यूरेसी का इफेक्ट कोई भी नॉर्मलाइजेशन पे आता नहीं है। नॉर्मलाइजेशन पे सिंपली देखते हैं, ऐसा नहीं है कि आप खाली टेन क्वेश्चंस करोगे और एक आपके आपने दस क्वेश्चन किए, दस में से दस आपके मार्क्स आए, अब आप सोच रहे हो इन दस पे तो मेरी एक्यूरेसी ऑलमोस्ट मुझे पचास मार्क्स बढ़ाएंगे, इतना तो नहीं होता है। कोई एक्यूरेसी का इफेक्ट यहाँ पे नहीं आता है, ये वो एग्जाम नहीं है जो आपको एक्यूरेसी मांग रहा है। नाउ वो तो यूजुअली जो होते हैं वो typing test and all that, उनमें एक्यूरेसी चेक की जाती है। यहाँ इन एग्जाम्स में एक्यूरेसी की, एक्यूरेसी और नॉर्मलाइजेशन है ना, वो अलग अलग चीज़ है। नाउ देखिए, ये तो नॉर्मलाइजेशन के रिलेटेड था और एक्यूरेसी के रिलेटेड, और यूजुअली हमने आपको बताया जो कट ऑफ की अगर हम बात करेंगे, कट ऑफ यहाँ पे लो रहेगा, कट ऑफ यहाँ पे लो रहेगा। आपने देखा लास्ट टाइम जो कट ऑफ है, इवन अगर हम बात करेंगे ओपन मेरिट या फाइनेंस अकाउंटेंट की, अगर हम बात करेंगे ओपन मेरिट की, अराउंड अराउंड 92 93 अराउंड यही कट ऑफ था। और बाद में ये भी पता चला कि पेपर थोड़े लीक भी हुए थे, उसके, उसको लेके 93 ही कट ऑफ हो गया। और कितने पोस्ट्स के लिए हुआ, that was around 450। No doubt ये मैं ओपन मेरिट का बता रहा हूँ, ये ओपन मेरिट का कट ऑफ है। और जो बाकी पोस्ट थे ऑलमोस्ट वो 900 पोस्ट्स थे, मैं 450 का बता रहा हूँ कि 450 पोस्ट्स के लिए आपका जो कट ऑफ है वो 93 गया। नाउ आप खुद से सोचिए, जो आपके पोस्ट्स है वो 1200 है पोस्ट्स है, ओपन मेरिट के 600 पोस्ट्स बन रहे हैं, 600 मल्टीप्लाइड बाई वन सिक्स अगर आप करोगे, क्योंकि फिजिकल टेस्ट के लिए उनको वन is to six लेने हैं, तो ऑलमोस्ट ओपन मेरिट से जा, चले जाएंगे थ्री सिक्स डबल जीरो, इतने कैंडिडेट्स क्या जाएंगे ओपन मेरिट से चले जाएंगे। जो कट ऑफ यूजुअली रहेगा ना, कट ऑफ लो रहेगा, और जो बाकी कैटेगरीज और ओपन मेरिट का कट ऑफ है उतनी गैप नहीं आती है। आप ये नहीं सोचना कि जो ओपन मेरिट के लिए अगर कट ऑफ मान के चल रहा है 100 बन रहा है तो दूसरे किसी कैटेगरी एस सी एस टी के लिए 50, इतना तो इफेक्ट अब आता नहीं है। कोई इफेक्ट दो, दो तीन मार्क्स की इफेक्ट आ जाता है, पाँच ज़्यादा से ज़्यादा 10 मार्क्स। अगर आपका 100 ओपन मेरिट के लिए जा रहा है तो आरबीएल के लिए आपको 90 एक्सपेक्ट 90 करना, इससे ज़्यादा नहीं, 20 30 40 मार्क्स की गैप आती नहीं है। यूजुअली आप अगर परसेंटाइल्स में देखते हैं ना, वहां पे दो परसेंटाइल्स की फर्क आ जाती है, क्योंकि जब अगर हम ऊपर ऊपर देखेंगे जो 107 या ये अगर हम फिगर देखेंगे या 120 की अगर फिगर देखेंगे, यहाँ पे यूजुअली स्टूडेंट्स कम रहते हैं, दो रहेंगे, चार रहेंगे, पांच रहेंगे, दस रहेंगे, सौ रहेंगे। और जितना जितना हम नीचे आते हैं ना, ऑलमोस्ट अगर आप 90 पे आ जाओगे ना, 90 मार्क्स पे, इस मार्क्स पे आपको ऑलमोस्ट 500 मिलेंगे। ऐसे अगर आप 87 पे आओगे, 86 पे आओगे ना, तब एक एक मार्क्स पे हज़ार हज़ार बच्चे होते हैं। जितना हम ऊपर जाते हैं ना उतना बच्चे कम होते हैं। तो कट ऑफ आप ये नहीं सोचना कि कट ऑफ पे आ, आ, आप बता रहे हो 86 और चलो और एक कम करेंगे 85, नहीं, ये आप हज़ार बच्चों को कम कर रहे हो। तो यहाँ पे जो कट ऑफ जो रहेगा ना, जितना आप नीचे आते हैं ना उतने बच्चे ज़्यादा होते हैं। तो ख्याल रखना, ओपन मेरिट का हम बता रहे हैं कुछ एनालिसिस करके, उन पेपर्स को देख के और लास्ट जो पास्ट कट ऑफ थे उनको मद्देनज़र रखते हैं। मैं मान के चल रहा हूँ जो 95 के अराउंड है, 90 टू 95 के अराउंड जो है ये बच्चे जो है ये सेफ है ओपन मेरिट के लिए। 90 टू 95 ये जो बच्चे हैं सारे सेफ है, मार्क्स मार्क्स क्वेश्चंस नहीं, ये जो है ये सेफ है। और ऐसे ही खुद से मान लो 10 मार्क्स कम कर लो अपनी कैटेगरी के, 15 मार्क्स कम कर लो या ज़्यादा से ज़्यादा 12-13 मार्क्स कम कर लो, हाँ, वही तो कट ऑफ होगा। चाहे हम ओपन या सॉरी चाहे हम आरबीआई की हम बात करें या पीएसपी की बात करेंगे, जितनी भी कैटेगरीज है इसमें बात करेंगे ना, 10-15 मार्क्स की गैप होती है, वही आपका कट ऑफ है। वाकई अदर कैटेगरीज के लिए। यहाँ पे अगर हम, हमने आपको ओपन मेरिट में बताया जो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 90 के मार्क्स 90 पे भी है ना, उनको फिजिकल टेस्ट के लिए क्या है, फिजिकल टेस्ट के लिए उनको प्रिपेयर करना चाहिए। 90 to 95 this is best cut off, इसके लिए फिजिकल टेस्ट के लिए उनको प्रिपेयर करना चाहिए। और बाकी जो कैटेगरीज है इसको माइनस टेन कर लो या माइनस फिफ्टीन कर लो अपने हिसाब से, उस और ये मार्क्स है मार्क्स, तो क्या करना है वो भी अपना जो फिजिकल टेस्ट है फिजिकल टेस्ट के लिए प्रिपेयर करना, क्योंकि फिजिकल टेस्ट जो है ना बहुत जल्दी होगा। फिजिकल टेस्ट जब भी होगा फिजिकल टेस्ट फिर भी आपको लॉन्ग रन में बेनिफिट ही करेगा। तो उसके बाद फिजिकल टेस्ट और मेडिकल टेस्ट है बहुत जल्दी होंगे, ख्याल रखना इस चीज़ के लिए। फिजिकल टेस्ट इतना ईजी भी नहीं है, क्योंकि अगर ईजी होता तो one is to two ratio लगाते, one is to three ratio लगाते, one is to four ratio लगाते। इन इस बोर्ड को पता है कि ऑलमोस्ट छः स्टूडेंट्स में एक स्टूडेंट जो है वो फिजिकल टेस्ट क्वालिफाई कर पाता है। तो ख्याल रखना फिजिकल टेस्ट का भी। अभी जो जिनका एग्जामिनेशन क्लियर हो गया उनका उन, उनको आगे जाना है फिजिकल टेस्ट के लिए, तो फिजिकल टेस्ट को प्रिपेयर करना, क्योंकि बोर्ड को जल्दी इस रिक्रूटमेंट को वाइंड अप करना है। बहुत सारे रिक्रूटमेंट्स को उनको मतलब सारे जितने भी रिक्रूटमेंट उनको वाइंड अप करना है, पर इसके लिए उनको एनफोर्समेंट की बहुत ज़्यादा जरूरत है, बहुत ज़्यादा जरूरत है, तो इसको ये जल्दी जल्दी वाइंड अप करेंगे। तो हो गई हो गई ये बात भी। और इसके बाद जो JKPSI के बारे में आप कोर्ट केस का बता रहे हो ना, जो कोर्ट केस है ना वो JKPSI पे नहीं है, वो फाइनेंस अकाउंटेंट पे नहीं है, वो खुद बोर्ड पे है। बोर्ड को इसलिए है कि आपने बोर्ड को चेक कर रहे हैं, बोर्ड को वो क्लेम नहीं कर रहे आप गलत हो, नहीं, बोर्ड को वो चेक कर रहे हैं। सबसे देखो वो नोटिफिकेशन अगर आपने पढ़ी होगी, उस नोटिफिकेशन में लिखा होगा कि लिखा पूरा लिखा हुआ है कि, कि किस किस पॉइंट्स पे बोर्ड को चेक कर रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंटली वो कर रहे हैं जो बिडिंग प्रोसेस थी ना, क्या वो बिडिंग प्रोसेस जो है वो ट्रांसपेरेंट रही टुवर्ड्स एपटेक एजेंसी और नॉट. ऐसे कुछ पॉइंट्स है जिन पे कोर्ट केस चल रहा है, कोर्ट केस इन रिक्रूटमेंट्स पे नहीं चल रहा है। Okay, thank you, bye.